I welcome in visionlok. आज का हमारा टॉपिक है switching techniques. तो switching techniques में हम देखेंगे कि कौन-कौन सी हमारी टेक्निक के इंपॉर्टेंट और होता क्या है switching technique. तो जो हम ऑलरेडी Computer Network के अंदर देख चुके हैं, जो ओएसआई मॉडल था हमारा, ओएसआई मॉडल। तो ओएसआई मॉडल में हमने देखा था कि जो जो डेटा का ट्रांसमिशन हो रहा है, मतलब जो एक साइड से हमें डेटा दूसरी तरफ जा रहा है, अलग-अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गया, वहाँ पर सेवन लेयर कंसेप्ट हमने देखा था ओएसआई मॉडल के अंदर। तो सेवन लेयर कंसेप्ट के अंदर एक हमारी थी फिजिकल लेयर, वो हमने देखा था कि एक ही सेंडर या रिसीवर दोनों में ये सेवन सेवन लेयर थी। अब जब हम एक सेंडर से हमें क्या करना है, सेंडर से डेटा सेंड करना है रिसीवर की तरफ, ठीक है। तो जब सेंडर से रिसीव रिसीवर की तरफ भेजेंगे तो यहाँ पर जो डेटा है अवेलेबल होगा फिजिकल लेयर, और यहाँ पर जब जाएगा तो हमारा यहाँ पर भी फिजिकल लेयर। अब जो डेटा हमारा ट्रांसमिट हो रहा है तो ये हो रहा है बिटवीन सेंडर एंड रिसीवर के बीच में, और ये जो रिलेट करते हैं हमारी फिजिकल लेयर से रिलेट करते हैं। अब हम देखेंगे कि कैसे हम इस डेटा को सेंडर से रिसीवर की तरफ भेज सकते हैं, हमारे पास क्या-क्या पाथ अवेलेबल हो सकते हैं, उन पाथ को हम किस टाइप से, किस टेक्निक के थ्रू उसको हम चूज़ करेंगे। तो हम इसमें देखते हैं कि जो टेक्निक होंगी उसमें उन टेक्निक की हम अब बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये हमारी टेक्निक का यूज होता है selecting a path the data must take out of the available option is called switch. तो जो हमारा सेलेक्टिंग पाथ हो रहा है, जिस पाथ को हम, जो हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल हैं, जैसे हमने बोला कि हमारे पास ए है सेंडर, ठीक है, या एस लिख रहा हूँ सेंडर, और ये हमारे पास रिसीवर है आर, ठीक है। तो इनके बीच में नंबर ऑफ इंटरमीडिएट नोड हो सकते हैं, नंबर ऑफ डिवाइस, जैसे हमारा राउटर वगैरह हो गया, रिपीटर, अलग अलग टाइप की डिवाइसेस हो सकती हैं। तो हमने क्या है, सभी आपस में कनेक्ट हैं, तो इनके थ्रू हम कैसे डेटा को सेंड कर रहे हैं, ठीक है। अब हमारा ये भी हो सकता है इस पाथ को सेलेक्ट करके डेटा हमारा ट्रांसमिट हो जाए, या हो सकता है इस पाथ को सेलेक्ट करके डेटा हमारा ट्रांसमिट हो जाए। तो उसमें हमें देखना है जो जो हमारे पास अवेलेबल ऑप्शन है उसमें क्या बेस्ट पाथ कौन सा है। तो ये डिसाइड करता है best path to transmit data from sender to receiver. Sender से रिसीवर की तरफ बेस्ट पाथ चूज करेगा और उसके बाद में डेटा को ट्रांसमिट करेगा, ठीक है। और ये इन दोनों के बीच में, सेंडर और रिसीवर के बीच में प्रोवाइड करता है वन टू वन कम्युनिकेशन या वन टू वन कनेक्शन, ये हमारा प्रोवाइड होता है। और दोनों के बीच में क्या होगा, फिर कनेक्शन स्टेबलाइज हो जाएगा और कम्युनिकेशन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। अगली चीज़ आती है कि ये जो है ओएसआई मॉडल की फिजिकल लेयर से रिलेट करता है, जो switching technique है हमारी, ठीक है। switching technique में खासकर हमारी circuit switching हम देखेंगे आगे, जैसे कोई बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स मैसेज है या कुछ ज़्यादा जो भी हमारे सेंडर से रिसीवर की तरफ हमें भेजना है तो उसके लिए मल्टीपल पाथ होंगे, उसमें क्या हमें बेस्ट पाथ सेलेक्ट करना है, इसमें बस और कुछ नहीं है, इतना ही है। जो हमारा लार्जर नेटवर्क अवेलेबल है, Computer Network अवेलेबल है, उसमें हमें देखना है कि कैसे हम सेंडर से रिसीवर की तरफ क्या है एक best path, path route, best route के थ्रू हम डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल पाथ हमारे अपने पास अवेलेबल होंगे। स्टार्ट करते हैं जो हमारी टेक्निक होती है ये switching technique.
तो switching technique में हम देखेंगे कि हमारी जो switching technique होती है वो तीन टाइप की हम हम पढ़ेंगे। पहले आती है circuit switching. Circuit switching सबसे पुराना तरीका है, ठीक है। Circuit switching सबसे पुराना तरीका है और ये हमारे टेलीफोन लाइन वगैरह में भी ये चीज़ यूज, यूज होती थी, circuit switching. अगली आती है message switching, ठीक है। जैसे हम मैसेज को एक ट्रांसमिट करते हैं तो हमारे पास टेक्स्ट मैसेज वगैरह होता है या कोई इस अदर टाइप का मैसेज जो अलग अलग पार्ट में पैकेट में कन्वर्ट होता है और उसके बाद में ट्रांसमिट होता है। अगली हमारी आती है packet switching. और packet switching के हमारे दो अप्रोच आते हैं, datagram switching and virtual circuit switching, ठीक है। तो हम इनको वन बाई वन देखेंगे। तो पहले सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं circuit switching. Circuit switching क्या है हमारा? Circuit switching है कि जैसे हमने देखा है ऑलरेडी टेलीफोन कनेक्शन वगैरह में इसका यूज करते रहे हैं। तो connection will be stabilize between sender and receiver before data transmission. जैसे हमने देखा कि हमारे पास एक डेटा ट्रांसमिट होना है, ठीक है। हमारा डेटा ट्रांसमिट होना है, मैं यहाँ देख ले रहा हूँ, डेटा ट्रांसमिट होना है एस से आर की तरफ। एस से आर की तरफ मल्टीपल पाथ अवेलेबल हो सकते हैं। तो जो मल्टीपल पाथ अवेलेबल होंगे तो उनमें किस पाथ के थ्रू डेटा हमें सेलेक्ट करना है, डेटा ट्रांसमिशन से पहले ये चीज़ हमारी फिक्स हो जाएगी कि हमें इस पाथ के थ्रू, हम वो हमारा पाथ स्टेबलाइज हो जाएगा कि हमें इस पाथ के थ्रू डेटा को ट्रांसमिट करना है, उसके बाद में हम डेटा ट्रांसमिट करेंगे। जैसे एग्जांपल ऑलरेडी मैंने बताया कि ये जो है जो टेलीफोन लाइन वगैरह में यूज करते हैं, जैसे हम अपने हमने टेलीफोन लाइन वगैरह में देखी कि हमने किसी को कॉल लगाई। जब हम किसी को कॉल करते हैं जब टेलीफोन के थ्रू, तो हम उसका नंबर डायल करते हैं। नंबर डायल करने के बाद में रिंग जानी स्टार्ट होती है, ठीक है। और नंबर डायल होने के बाद जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर ए है, ए ने डी को कॉल की, ठीक है। अब ए ने डी को कॉल की तो इनका क्या है, एक पाथ स्टेबलाइज होगा, ठीक है। मतलब इन्होंने अपना एक नेट, अपना जो एक इनका जो नेटवर्क बना हुआ है उसमें इन्होंने ए से डी की तरफ इन्होंने पहले क्या किया, कनेक्शन स्टेबलाइज किया, ठीक है। मतलब यहाँ से रिंग गई, जैसे ही रिंग कंप्लीट होगी, मतलब रिंग उठते ही, फोन उठते ही हमारा दोनों के बीच में क्या हो गया, कनेक्शन स्टेबलाइज हो गया। अब वो बोलना स्टार्ट करते हैं या बात करनी स्टार्ट करते हैं, तो ये हो रहा है हमारा डेटा ट्रांसमिशन। तो पहले हम इसमें क्या करते हैं, इस जो पहले हम करते हैं कनेक्शन will be stabilise, मतलब stabilize a dedicated path between sender and receiver. पहले इसमें एक सेंडर और रिसीवर के बीच में एक डेडिकेटेड पाथ, जो डेडिकेट पाथ है वो हमारा स्टेबलाइज होगा। उसके बाद में एक बार जब हमारा कनेक्शन स्टेबलाइज हो गया, उसके बाद में क्या होगा, जो हमारा डेडिकेटेड पाथ है will remain to exist, जब तक एग्जिस्ट करेगा वो until the connection is terminated, जब तक हमारे पास वो कनेक्शन को हम टर्मिनेट नहीं कर देते, ठीक है। मतलब जब तक कनेक्शन टर्मिनेट नहीं होगा, जब तक वो हमारा डेडिकेटेड पाथ हमारा रेगुलर रहेगा और वो बना हुआ रहेगा, उसमें डेटा ट्रांसमिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, लेकिन वो पाथ एक तरह से रिजर्व है, ठीक है। वो पाथ एक तरह से पूरी तरह से क्या रहेगा, रिजर्व रहेगा। इसी टाइप से हम टेलीफोन लाइन वगैरह में यूज करते रहे हैं इस चीज़ को डेटा ट्रांसमिशन के लिए। अब अगली चीज़ आती है कि जब यहाँ पे एक पाथ स्टेबलाइज हो गया, ठीक है, हमें पता चल गया कि हमारा जो है डेटा इस पाथ के थ्रू हमें डेटा को ट्रांसमिट करना है, इस पाथ के थ्रू, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ से जो डेटा ट्रांसमिट होगा, यहाँ से जो डेटा जाना स्टार्ट होगा, उसके लिए किसी भी टाइप के डेस्टिनेशन एड्रेस की रिक्वायरमेंट नहीं होगी कि कहाँ जाना है, क्योंकि उससे उसे जो पाथ बना हुआ है, एक पाथ जो स्टेबलाइज हुआ उसी के थ्रू जाना पड़ेगा, तो उसका डेस्टिनेशन जो है ऑलरेडी कहाँ जाना है, क्या पाथ है, उसका ऑलरेडी डिसाइड है। तो यहाँ पे हमें डेस्टिनेशन एड्रेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जब एक बार ये पाथ बन गया, और पाथ बनने के बाद में क्या हो गया, ए और डी के बीच में, ए और डी एक सेंडर है, रिसीवर है, इनके बीच में क्या हो गया, ये पाथ जो है रिजर्व हो जाता है, ठीक है। एक बार कनेक्शन हमारा बन गया यहाँ पर, ठीक है, तो हमारा डायरेक्टली हमारा ये कनेक्शन चलता रहेगा। और अदर कोई पर्सन, जैसे अगर बी इसको यूज करना चाहे तो बी इसको यूज नहीं कर सकता, क्योंकि ये ए और डी के बीच में हमारा पाथ बन चुका है। जैसे हम किसी को टेलीफोन लाइन से कॉल करते हैं, जैसे एक पर्सन ने बी को डी को कॉल की, ठीक है, तो जैसे ही कॉल की उसने कॉल उसकी रिसीव कर ली, जैसे ही रिसीव हुई तो उनका कनेक्शन जो पाथ स्टेबलाइज हो गया, ठीक है। अब वो अपना बात करनी स्टार्ट करें, शांत रहें, जो भी उनका मन है वो करें, ठीक है। अगर कुछ डेटा होगा तो ट्रांसमिट होगा, ठीक है, लेकिन उनका पाथ रिजर्व रहेगा। अगर कोई दूसरा पर्सन उस पाथ को यूज करना चाहेगा तो उसका क्या है, लाइन बिजी, इस टाइप से जो पहले दिखाता था लाइन बिजी है, कनेक्शन बिजी है, इस टाइप से चीज़ें दिखाता था पहले, तो ये सारी चीज़ें हमें फेस करनी पड़ेंगी। ये टेलीफोन लाइन के हम एग्जाम्पल की तरह अच्छे से समझ सकते हैं इसे, ठीक है। तो जब पाथ रिजर्व हो गया तो लाइन बिजी दिखाएगा, कोई और पर्सन इसको यूज नहीं कर सकता, क्योंकि ये ऑलरेडी, ये जो हमारे सर्किट है वो, ये जो हमारा पाथ है ये ऑलरेडी रिजर्व हो चुका है। अगली चीज़ में fix data can be transfer at a time, ठीक है। यहाँ पर जो एक, एक टाइम में हम जो फिक्स डेटा ही ट्रांसमिट कर सकते हैं, ठीक है, ना कम ना ज़्यादा, मतलब जो हम ट्रांसमिट कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि उसमें हम एडिशनल कुछ ऐड कर लें, जो एक बार ट्रांसमिट हो रहा है वो होता रहेगा, ठीक है। अगली चीज़ यहाँ पर जो डेटा ट्रांसमिट होगा वो इन ऑर्डर डेटा ट्रांसमिशन होगा। ऐसा नहीं कि हमने कुछ बोला है, ठीक है, और हमने पहले वाला जो वर्ड है वो बाद में सुनाई दे रहा है और बाद वाला वर्ड पहले सुनाई दे रहा है, ठीक? तो इस टाइप की कुछ भी चीज़ प्रॉब्लम नहीं होगी हमारे, मतलब रीऑर्डर हमें नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन ऑर्डर डेटा ट्रांसमिशन होता है, जो चीज़ पहले बोली गई है वो पहले जाएगी, जो चीज़ बाद में बोली गई है वो बाद में जाएगी। लेकिन packet switching में यही प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ेगी, ठीक है, रीऑर्डरिंग प्रॉब्लम। अब इसके जो है डेटा ट्रांसमिशन के तीन फेस होते हैं, तीन फेस होते हैं इसके circuit switching के अंदर डेटा ट्रांसमिट करते हैं। पहला फेस है सर्किट स्टेबलाइजमेंट। तो सबसे पहले हमने सर्किट बनाया, जैसे हमने किसी का नंबर डायल किया, मान लें हमने किसी का नंबर डायल किया और नंबर डायल करने के बाद में रिंग जानी स्टार्ट हुई, और जैसे रिंग हमने रिसीव कर ली किसी अदर पर्सन ने, हमारी कॉल थी, ठीक है, तो हमारा क्या बन गया, एक डेडिकेटेड पाथ हमारा रिजर्व हो गया, मतलब स्टेबलाइज हो गया डेडिकेटेड पाथ। अब डेडिकेटेड पाथ स्टेबलाइज होने के बाद में हमने क्या है, डेटा ट्रांसमिट करना स्टार्ट कर दिया, बात करनी स्टार्ट कर दी, ठीक है। और ये जब तक हम बात करते रहेंगे जब तक हमारा कनेक्शन बना रहेगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ इसको कोई अदर पर्सन यूज कर नहीं सकता अब, क्योंकि रिजर्व कर लिया हमने। अब जब तक डेटा ट्रांसमिट चलता रहेगा, जब डेटा ट्रांसमिट हमारी ब-, बंद करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमने डेटा ट्रांसमिशन को बंद किया और उसके बाद में हमारा क्या हुआ, सर्किट जो था हमारा वो डिस्कनेक्ट कर दिया हमने, ठीक है। जैसे हम कॉल डिस्कनेक्ट करते हैं उसके बाद में वो कनेक्शन कट गया।
तो ये इस टाइप से हमारे तीन फेस होते हैं, इस टाइप से ये काम करते हैं। तो ये था हमारा circuit switching. और circuit switching काफ़ी पुरानी टेक्निक है ये, टेलीफोन लाइन के टाइम से ये टेक्निक हमारी चली आ रही है। अगला हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारी आती है Message switching. Message switching में क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पर देखा था कि हमारा यहाँ पर एक पाथ स्टेबलाइज हो गया, ठीक है। अब पाथ स्टेबलाइज हो गया तो यहाँ पर पाथ स्टेबलाइज नहीं होता है, मतलब यहाँ पर Message switching के अंदर no stabilizement of dedicated path between sender and receiver, दोनों के बीच में कोई भी हमारा पाथ स्टेबलाइज नहीं होता। अब कैसे हम मैसेज सेंड करेंगे, तो यहाँ पर मैसेज मतलब यहाँ पर हम मैसेज की बात कर रहे हैं, जो मैसेज हमारा है इसके पास मैसेज होगा। अब मैसेज या तो अलग-अलग पीस में ब्रोक ब्रोकन हो जाएगा, टूट जाएगा अलग-अलग पीस में, ठीक है, जिसे हम सेगमेंट या पैकेट वगैरह बोलते हैं, जो पैकेट ट्रांसमिशन हमें क्लियर होगा, लेकिन ये पूरी तरह से उसकी तरह नहीं है। और उसके बाद में इसने किसी भी पाथ पर, मतलब जो भी इसमें क्या रहेगा, जो होल ऑफ द मैसेज एक कंप्लीट यूनिट की तरह क्या करेगा, ये ट्रांसमिट करेगा, ठीक है। अब ट्रांसफर किसको होगा, ए को, मान लो कि हमने ए को ट्रांसमिट किया। अब ए जो होगा एक, एक इंटरमीडिएट नोड है ये। अब ए ने उस मैसेज को रिसीव कर लिया अपने पास। अब उसके पास दो चीज रहेंगी, स्टोर एंड फॉरवर्ड। उसने इस मैसेज को स्टोर कर लिया, ठीक है। अब स्टोर जो रैम में करेगा या किसी में करेगा, मतलब रैम में उसने स्टोर कर लिया। अब स्टोर करने के बाद में वो देखेगा कि कौन सी हमारी लाइन आगे खाली है, हम किस पाथ के थ्रू उस डेटा को ट्रांसमिट करा सकते हैं, ठीक है, जैसे राउटिंग में हम देखते थे, ठीक है। और तो उसी पाथ के थ्रू मान लो कि इस पाथ के थ्रू इसने देखा कि यहाँ पर हम डेटा को ट्रांसमिट करा सकते हैं, तो यहाँ पर इसने क्या कर दिया, राउटिंग यूज की और उस पर को राउट कर दिया और यहाँ पर ये डेटा हमारा ट्रांसमिट हो गया इस पाथ के थ्रू, ठीक है। तो ये हमारा है, it is based on store and forward technique. Message transfer complete unit, जो कंप्लीट यूनिट का मैसेज था पूरा एक साथ, ठीक है, ऐसा नहीं आगे पीछे का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और अगली चीज़ क्या आती है, routing through the intermediate route, ठीक है, इंटरमीडिएट रूट ने राउट करके उसे आगे ट्रांसमिट कर दिया। अगली चीज़ जो हमारा एक मैसेज होता है, ट्रीट होता है सच ए इंडिपेंडेंट एंटिटी, ठीक है, मतलब जो मैसेज यहाँ पर ट्रांसमिट हुआ, एक बार मैसेज गया तो उसका किसी अदर मैसेज के साथ कोई रिलेशन नहीं होगा, वो मैसेज उसके पास पहुँच जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में ये दूसरा मैसेज ट्रांसमिट करेगा, तीसरा मैसेज ट्रांसफर करेगा, मतलब हर मैसेज जो होगा वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी की तरह वर्क करेगा हमारे यहाँ, मतलब कोई भी इधर उधर से ज़्यादा रिलेटेड नहीं होगा, तो एक मैसेज है हमारा। तो ये थी हमारी Message switching. अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती है Message switching में? Message switching में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि इसमें हम जो रियल टाइम कम्युनिकेशन यूज नहीं कर सकते, मतलब रियल टाइम कम्युनिकेशन या लाइव स्ट्रीमिंग जो हम करते हैं वो वहाँ पर सुटेबल नहीं है। ये सुटेबल इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर किसी चीज़ को स्टोर करके रख रहा है, उसके बाद में फॉरवर्ड कर रहा है। स्टोर एंड फॉरवर्डिंग की वजह से क्या होगा, ये रियल टाइम कम्युनिकेशन के लिए सुटेबल नहीं होता है, जो Message switching technique है हमारी। तो ये थी हमारी Message switching. वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you everyone.